जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। समय परिवर्तनशील है, समय ही सबसे बड़ा गुरु है, क्योंकि समय की रफ्तार जैसे जैसे आगे बढ़ती है, हम अपने जीवन चक्र में बहुत सारे कड़वे, मीठे, खट्टे अनुभव लेते जाते हैं और हमारा जीवन कभी अनंत सुखों से भर जाता है तो कभी अनंत दुखों से। लेकिन यही उठापटक इंसान को सही अर्थों में इंसान बनाती है। मानव अवतार, Kalki Avatar जब इस धरा पर है मौजूद, तो आज के समय में जो बहुत ही अलग समय चल रहा है, क्योंकि चारों तरफ अशांति भरा माहौल, ऐसे माहौल में Kalki Avatar बने हुए हैं। किसी के लिए काल तो किसी के लिए बन चुके हैं वो ढाल। कौन है वो जिनके लिए Kalki Avatar बन गए हैं काल, साक्षात काल? और कौन है वो जिनके लिए कल्कि देव को, कल्कि देव का सहारा एक ढाल की तरह मिलेगा? क्यों Kalki Avatar के दो रूप आज के ही समय में कल्कि को लेना पड़ रहा है? वो तो है तारनहार, वो तो है मददगार, फिर ऐसा क्या कारण है कि उन्हें काल और ढाल दोनों ही बनना पड़ रहा है वर्तमान परिस्थितियों में? आज का समय वो समय जब सत्य और असत्य के बीच जंग छिड़ गई है, अच्छाई और बुराई के बीच महायुद्ध चल रहा है और असुरों की ताकत भी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। जो अच्छाई के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं उनकी संख्या कम और जो बुराई के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं उनकी संख्या ज़्यादा, क्योंकि जब बुराई ज़्यादा होगी नहीं तो Kalki Avatar खत्म किसे करेंगे, और बुराइयों को, अधर्म को खत्म करने के लिए ही कल्कि देव आए हैं। और वैसे भी भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कह दिया है कि जब जब बुराइयां बढ़ेंगी, जब जब अधर्म का बोलबाला होगा, मैं काल बनकर इस धरती पर आऊँगा। हर बार हर युग में मैं जन्म लूँगा। और अब देखिए, जब Kalyug में, प्रेजेंट टाइम में Kalki Avatar का जन्म इस धरा पर हुआ है, तब उनके सामने भी बहुत विकट परिस्थितियां मुंह बाए खड़ी हैं, जिनका सामना वो हंसते मुस्कुराते हुए सौम्य रहकर, सॉफ्ट रहकर नहीं कर सकते। इसलिए ऐसे लोग जो कि नफरत की भाषा बोल रहे हैं, जो अन्याय के रास्ते पर चलना छोड़ नहीं रहे हैं, जो आज अत्याचारी और अधर्मी बन चुके हैं, जो आज दूसरों को सिर्फ लूटने में लगे हुए हैं, क्योंकि उसे ही उन्होंने अपने जीवन का उद्देश्य मान लिया है। आज जिन्होंने हमारी पृथ्वी को, धरती माता को प्रताड़ित किया है, आज जिनके कारण विषैली हवा में हम सांस ले रहे हैं, आज जिनके कारण चारों ओर त्राहिमम त्राहिमम करके लोग ईश्वर को पुकार रहे हैं, आज जहां हर तरफ आप कहीं पर भी देखिए, एक ना एक ऐसी घटना हमारी आंखों के सामने आ जाती है जो हमें अंदर तक हिला देती है। संदेश खाली पश्चिम बंगाल का वो स्थान जहां ऐसे भयानक खुलासे हुए हैं कि सुनकर भी इंसान के रोंगटे खड़े हो जाएं। अब ऐसे दैत्य और दानवों को खत्म करना, जब आज का इंसान अपने आप को बहुत मजबूर पा रहा है और रक्षक ही जहां बन गए हैं भक्षक, क्योंकि जो वहां की सरकार है वही जब पापियों को दे रही है सुरक्षा, तो ऐसे समय में Kalki Avatar को उतरना पड़ा है धरती पर और बनना पड़ा है काल उन लोगों के लिए जिन्होंने धरती माता के सीने में न सिर्फ खंजर भोंका बल्कि धरती माता को रहने लायक छोड़ा ही नहीं। आज हमारे देश की पवित्र भूमि इस कदर से मैली होती जा रही है, विषैली होती जा रही है कि आज इंसान चैन से, सही ढंग से सांस भी नहीं ले पा रहा है। तो ऐसे इंसान जिन्होंने कि अपने जीवन के उद्देश्य को भूलकर, मानव धर्म को भूलकर सिर्फ और सिर्फ नफरत के धर्म को अपना लिया है, दैत्य बन गए हैं इंसानी रूप में, उनकी अकल ठिकाने लगाने के लिए, उनका सर्वनाश करने के लिए आज Kalki Avatar मूक विध्वंसक यानी सिर्फ और सिर्फ काल बन गए हैं। और ऐसा काल जिससे कि बच पाना इंसान के लिए आसान नहीं है। जिस प्रकार मृत्यु जब काल बनकर आती है तब कहाँ, कैसे वो किस इंसान को अपने आगोश में ले ले, कोई नहीं कह सकता। तो आज Kalki Avatar टूट पड़े हैं उन लोगों पर जिन्होंने कि अब तक अपनी मनमानी की और अपनी मनमानी करके दूसरों की नज़रों से बचकर केवल और केवल स्वार्थ, लालच, पाप, अधर्म, अत्याचार की बोरियां भर भर के पूरी दुनिया में फैला दी, जिनके कारण आज इंसान ठीक तरह से अपना जीवन नहीं जी पा रहा है। नादान भोले भाले इंसान जो कि गरीबी से मेहनत करके अपना पेट भरते हैं, फिर भी खुश रहते हैं, ऐसे लोगों की पुकार आज कोई सुनने वाला नहीं है। तो ऐसे ही लोगों को सुरक्षा देने के लिए उनकी ढाल बनकर अब Kalki Avatar को अपना रोल प्ले करना है, और वो कर भी रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार श्री हरि ने जब नरसिंह अवतार के रूप में जन्म लिया, धरती पर आए, तब हिरण्यकश्यप के लिए वो बन गए काल, लेकिन उनका क्रोधित रूप, उनका वायलेंस वाला रूप बिल्कुल भी प्रहलाद को नहीं जला सका, कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, क्योंकि वो ढाल बनकर प्रहलाद के लिए खड़े हो गए। श्री कृष्ण काल बन गए कौरवों के लिए, लेकिन वही श्री कृष्ण ढाल बन गए पांडवों के लिए। राम काल बन गए रावण के लिए, लेकिन ढाल बन गए उन लोगों के लिए जिन्होंने कि सही रास्ते का चुनाव किया। आज के समय में Kalki Avatar भी ऐसे लोग जो कि धर्म के रास्ते पर चल रहे हैं, जिनको न्याय की तलाश है, क्योंकि उन्होंने अपना जीवन बहुत ही सीधे साधे ढंग से और भोले भाले तरीके से मेहनत करके जिया है, लेकिन आज लोगों के द्वारा उन्हें प्रताड़ना दी गई है, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है और उनकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं। ऐसे लोगों को न्याय दिलाने के लिए आज Kalki Avatar उनके साथ ढाल बनकर खड़े हैं। तो एक तरफ काल और दूसरी तरफ उसी समय में बन गए हैं Kalki Avatar ढाल, यानी काल और ढाल के बीच Kalki Avatar की जर्नी जब प्रेजेंट टाइम में चल रही है, तो लोग आज भी अपने एरोगेंस को दिखलाते हुए ये सोच रहे हैं कि कोई उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और जिन्होंने घमंड जब जब दिखलाया, तब तब उस घमंडी का सिर नीचा करने के लिए, घमंडी का सिर काटने के लिए श्री हरि ने अपने हाथों में उठा लिए अस्त्र। आज भी Kalki Avatar जब इस धरा पर मौजूद है तो उन असहाय, मजबूर, लाचार लोगों के लिए वो ढाल बनकर खड़े हो गए हैं।
जिनकी आज तक किसी ने एक नहीं सुनी और जिनको आज तक न्याय नहीं मिला, सिर्फ और सिर्फ वो अन्याय के शिकार बनते चले गए। कहते हैं देर होती है भगवान के यहाँ, लेकिन अंधेर कभी नहीं। देर से ही सही, लेकिन न्याय तो Kalki Avatar करेंगे ज़रूर, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं धरती पर आने के पश्चात समय के नियम से बंध गए हैं। तो जब जिसके पाप का घड़ा भरेगा तभी वो फूटेगा, लेकिन उसको फोड़ने का तरीका और सज़ा देने का तरीका अलग-अलग होगा। जिस तरह के पाप उसी तरह की सज़ा। तो प्रेजेंट टाइम में Kalki Avatar एक के लिए काल, लेकिन दूसरे के लिए ढाल। Thank you very much for watching my video.